कोईना मित्रा एक स्ट्रॉंग पर्सनालिटी वाली शक्सियत है बॉलिवुड इनल्स्ट्री में बहले ही कोईना पर सेक्सी आइकन होने का ठापाल लग दया हो लेकिन बिग बॉस के घर में कोईना ने खुद को बेहदी ग्रेसफुली क्यारी किया है आज की तारीक में कोईना की फर्सनालिटी को देख कोई कह भी नहीं सकता कि वो एक कमजोर औरोत है लेकिन एक वक्त था जब कोईना को महीनों तक घर में मूझ छिपा कर रोना पड़ा था और इसी एक इंसिडेंट ने कोईना का पूरा करियर बर्बाद कर दिया कोईना मित्रा की जिंदगी में ये दोर आया था साथ 2004 में इस फिल्म में एक गाना काफी मशूर हुआ था साकी साकी रे इस गाने पर डांस करने के बाद अच्छानक से ही बॉलिवर में कोईना मित्रा की मांगबट चली थी इससे पहले कोईना को फिल्मों में सिर्फ आइटन सौंग करने का मौका मिलता था लेकिन फिल्म मुसाफिर में साकी साकी गाने के बाद उन्हें फिल्म उफिर हुई अपना सपना मनी मनी इस फिल्म में कोईना मित्रा के साथ रुदेश, देश्मुकर, अनुपम खेट, चंकी पांडे, श्रियस कलपड़े जैसे स्टार्स थे लेकिन इसी फिल्म के दौरान कोईना को कुछ लोगों ने प्लास्टिक सर्जिरी की सलादे डाली कुछ लोगों ने कोईना से कहा कि वो अगर अपनी नाक की सर्जिरी करा ले तो उनके फेशल फीचर्स और शाप को जाएंगे और उन्हें बॉलिवुड में मेल लीट की और फिल्म में मिलनी शिरू हो जाएंगी लेकिन प्लास्टिक सर्जिरी कराने का फैसला कोईना के करियर के लिए सुसाइडल सावित हुआ दरसल सर्जिरी की बाद कोईना की नोस की हड़ी स्वेल करने लगी और नोस का شेफ और ज्यादा बिगढ़ने लगा इससे उनकी फिल्म अपना सपना मनी मनी पर भी असर पड़ा किर जैसे तैसे फिल्म दो कंप्लीट हो गई लेकिन नाथ की सरजरी की हालत ऐसी हो गई थी कि डॉक्टर्स ने भी जवाब दे दिया और कहा कि बस अब भगवान से दुआ कीजिये हाला कि कोईना ने ऐसे बख में भी हिम्मत नहीं हारी लेकिन कोईना कहती है कि ऐसे बख में उनके कई अपनों ने उनका साथ छोड़ दिया और इस बात ने उनने काफी हर्ट किया टाइमस अफ इंजिया को दी एक इंटर्वियू में कोईना कहती है खेर इसके बाद कोईना मित्रा की ना की कुछ और सरजरी हुई और फाइनली अब वो पहले से काफी बहतर है लेकिन इस एक प्लास्टिक सरजरी ने उनका करियर तभा जरूर कर दिया वेल बिग बॉस के घर में आकर कोईना मित्रा इपार फिर से अपनी आइडेंटिटी और अपनी ग्लामर्स लाइफ को दुबारा ढूनने की कोशिश कर रही है हमें उमीद की कोईना पहले के मुकाबले और ज्यादा बहतर और ब्राइटर वे में शाइन करते हुए सामने आएंगी